Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। एंड तैयारी ज़ोरों शोरों से कंटिन्यू रखेंगे अपनी। पेपर की डेट जल्द आ जाएगी, ठीक है, उसकी टेंशन में तैयारी नहीं रोकनी है। और MCQs on current affairs and development issues करेंगे। UPSC, EPFO, ao/eo के एग्जाम के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही। अगर आप यूपीएससी के किसी और एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, सिविल्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, सीडीएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, सीएपीएफ के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, State services के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, ठीक है, तो इन सब एग्जाम्स में भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी इन क्वेश्चंस के साथ। तो अगर आप नहीं प्रिपेयर कर रहे हो, आपका कोई फ्रेंड प्रिपेयर कर रहा है इन एग्जाम्स के लिए, तो उसके साथ भी आप ये वीडियो शेयर कर सकते हो। डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो ये रहेगी। लेक्चर 7 है और अभी हम जनवरी के current affairs, अ, जो है डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। january 2021 अभी तक वो ख़त्म नहीं हुए हैं, अभी लगेंगे 3-4 लेक्चर्स और, अ, जनवरी के current affairs होने में, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन छोड़ेंगे नहीं। जो भी आया था, अ, कोशिश ये रहेगी कि मैक्सिमम क्वेश्चंस करें। जल्दी नहीं है अब कि फटाफट से जैन ख़त्म करना है फिर दिसंबर, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो सेवन्थ लेक्चर है, अभी तक सारे के सारे लेक्चर्स में जितने current affairs देखे हैं सारे के सारे जनवरी के मंथ के ही हैं, ओके। चलिए, तो प्रोसेस वही रहेगा, क्वेश्चन आपके सामने आएगा, मैं आपको क्वेश्चन समझाऊंगा, उसके बाद आपने वीडियो को पॉज करना है एक सेकंड के लिए, खुद से आंसर करने की कोशिश करनी है, मार्क करना है अपना आंसर, ठीक है। आपने एक पेपर लेकर के जो है, अ, क्वेश्चन सॉल्व किया करो एज अ टेस्ट, और फिर बाद में देखा करो कि कितने क्वेश्चंस आपने सही किए, कितने गलत किए और कितने स्किप किए, ठीक है। इस वीडियो में 7 क्वेश्चंस रहेंगे, चलिए देखते हैं। पहला question, consider the following statement with respect to digital services tax. ये डिजिटल सर्विसेज टैक्स या, अ, डिजिटल टैक्स, अ, गाफा, ये सारे ना न्यूज़ में कभी ना कभी आते रहते हैं, ठीक है। कब कोई छोटी सी न्यूज़ आ गई, किसी कंट्री ने कहीं पर कोई एक्शन हो गया, तो ये न्यूज़ में चलते रहते हैं, ये एक तरह के स्टैटिक पार्ट बन चुके हैं अब, ठीक है। तो डिजिटल सर्विस टैक्स से रिलेटेड आपको स्टेटमेंट कंसीडर करना है। दो स्टेटमेंट्स आपको गिवन है। पहला कहता है कि ये एक वैल्यू एडेड टैक्स है जो डिजिटल सर्विसेज पे पे करना पड़ता है कंज्यूमर्स को, ठीक है। सारे का सारा जो बर्डन है इस टैक्स का वो किसके ऊपर आता है, कंज्यूमर के ऊपर। पहला स्टेटमेंट ये कहता है। दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है कि ये इंडिया, इटली और टर्की जैसे देशों ने अडॉप्ट किया है which discriminate against US companies. ये जो डिजिटल सर्विस टैक्स है ये यूनाइटेड स्टेट्स में जो काम करने वाली कंपनीज हैं उनके खिलाफ स्पेशली डिस्क्रिमिनेशन करता है। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है आपको बताना है। Which of the following statement is are correct. अगर डिजिटल सर्विस टैक्स से रिलेटेड या इक्वलाइजेशन टैक्स से रिलेटेड कुछ पढ़ा है आपने न्यूज़पेपर में तो इजीली इसको सॉल्व आप कर सकते हो, ज़्यादा मुश्किल आपको नहीं आएगी, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया ये आपको सारे एग्जाम्स में हेल्प करेगा, सिर्फ epfo नहीं, epfo में तो हेल्प करेगा ही करेगा, उसके अलावा अगर आप बाकी के एग्जाम्स दे रहे हो यूपीएससी के या State services के, तो उनमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, टू ओनली। देखो वन गलत है। वन क्यों गलत है? क्योंकि ये जो टैक्स है ये कंज्यूमर के ऊपर बर्डन नहीं आता है, ये आता है सर्विस प्रोवाइडर के ऊपर, ठीक है। जो ये डिजिटल सर्विस प्रोवाइड कर रहा है उसके ऊपर ये बर्डन आता है, उसकी इनकम के ऊपर ये टैक्स लगता है, ठीक है। तो इसीलिए फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि जो आपकी बड़ी कंपनीज हैं जैसे अमेजॉन हो गया, आपका फेसबुक हो गया, आपका गूगल हो गया, ये सारी कंपनीज जो है यूनाइटेड स्टेट्स में हैं, ठीक है। और इंडिया, इटली, टर्की, फ्रांस जैसे जो देश हैं जो अभी ये डिजिटल टैक्स की बातें कर रहे हैं, तो क्योंकि ये सारी कंपनीज यूनाइटेड स्टेट्स में है इसीलिए ये कहा जाता है कि ये जो टैक्स है ये यूनाइटेड स्टेट्स की कंपनी की इसके अगेंस्ट एक तरह का डिस्क्रिमिनेशन है कि उनके ऊपर अलग-अलग तरह के टैक्सेस लगाए जा रहे हैं, ठीक है। एक बार डिटेल में इसका सोल्यूशन देख लेते हैं। तो डिजिटल सर्विस टैक्स जो है ओवरऑल रेवेन्यू के ऊपर लगता है सप्लायर के, ठीक है। यानी कि अगर अमेजॉन है तो अमेजॉन जो टैक्स पे कर रहा है अपने रेवेन्यू के ऊपर, उसको हम डिजिटल सर्विस टैक्स कहते हैं, ठीक है। ये डिफरेंट होता है। एक और टैक्स होता है डिजिटल सर्विसेज की जब हम बात करते हैं तो एक और टाइप का टैक्स होता है जिसको नेटफ्लिक्स टैक्स भी कहा जाता है। ये जो नेटफ्लिक्स टैक्स होता है ये एक वैल्यू एडेड टैक्स का टाइप होता है जो कंज्यूमर पे करता है, जिसका बर्डन कंज्यूमर को बेयर करना पड़ता है फाइनल प्रोडक्ट जब वो कंज्यूम करता है। तो ठीक है, दोनों में डिफरेंस है, एक है डिजिटल सर्विस टैक्स और एक है नेटफ्लिक्स टैक्स। अब जैसे सवाल डिजिटल सर्विस टैक्स के ऊपर आया था तो नेटफ्लिक्स टैक्स के ऊपर भी सवाल आ सकता था, तो उस केस में आपका वो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद एक और टाइप का टैक्स जो टर्म है वो भी इंट्रोड्यूस हुआ था कुछ समय पहले, वो था गाफा टैक्स, जिसको Google, Apple, Facebook and Amazon tax भी बोला जाता है। ये जो गाफा टैक्स है इसको प्रपोज किसने किया था? फ्रेंच ने, फ्रांस ने प्रपोज किया था। और ये भी एक टाइप का डिजिटल टैक्स है जो इन बड़ी कंपनीज के ऊपर लगाया जाएगा। एक टाइप का डिजिटल सर्विस टैक्स ही है जो इनको रेवेन्यू पे पे करना पड़ेगा, ठीक है। सिमिलरली इंडिया ने भी अपना एक डिजिटल सर्विस टैक्स इंट्रोड्यूस किया था और उसका क्या नाम था? इक्वलाइजेशन लिवाई। इंडिया ने उसको क्या बोला, जो इंडिया डिजिटल टैक्स लगाता है, डिजिटल सर्विस टैक्स लगाता है, उसको बोला जाता है इक्वलाइजेशन लिवाई। तो सीधा सीधा सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि ये इक्वलाइजेशन लिवाई क्या है भैया, ये किसके ऊपर लगता है? तो जिसको नहीं पता, जिसने पढ़ी ही नहीं है ये न्यूज, उसको पता ही नहीं होगा कि ये एक डिजिटल सर्विस टैक्स है, ठीक है ना। तो ये डिजिटल सर्विस टैक्स है, ये इंडिया के अंदर लगाया जाता है ई कॉमर्स फर्म्स के ऊपर। तो इसमें क्या है, the transactions were to be taxed at two percent if business earn more than rupees two crore. तो अगर कोई भी ऑनलाइन बिजनेस, कोई भी ई फर्म दो करोड़ से ऊपर अर्निंग कर रही है तो उसको दो percent as a digital service tax pay करना पड़ेगा। और हिंदुस्तान में ये इक्वलाइजेशन पहली बार कब लगाया गया था? 2016 में, ठीक है, as six percent on revenues earned by non residents. पहले जब 2016 में इसको लाया गया था तब क्या था कि जो भी नॉन रेजिडेंट्स हैं जो ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग या रिलेटेड सर्विसेज के थ्रू इंडिया में पैसा कमा रहे हैं, ठीक है, उनको छह परसेंट टैक्स जो है अपने रेवेन्यू पर देना पड़ेगा। अब इंडिया ने क्या कह दिया कि अगर कोई भी बिजनेस है, कोई भी बड़ी ई फर्म है और, और वो जो है दो करोड़ से ज्यादा अर्न कर रही है तो उसको दो percent as a digital service tax pay करना पड़ेगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, बहुत ज़्यादा ये न्यूज में रहता है, कभी ना कभी कुछ ना कुछ इसके ऊपर आता रहता है, तो अपने ने इसको इजी अच्छे से कर लेना है, क्वेश्चन अपना सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Tapas and Swift refers to which of the following? Options ध्यान से देखेंगे। तपस एंड स्विफ्ट क्या है? Anti tank guided missile, unmanned aerial vehicle, ballistic missile submarine या फिर अंडरगुड अंडरग्राउंड मिसाइल सिलो। सीधा सा क्वेश्चन है, फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसमें कोई दोराहे नहीं रहते हैं, या तो पता है या नहीं पता है, ठीक है। आंसर क्या होगा? आंसर होगा इसका option B, unmanned aerial vehicle, जिसको आप यूएवी भी कहते हैं, ठीक है। यूएवीज हैं दोनों, तपस एंड स्विफ्ट। थोड़ी सी एडिशनल इंफॉर्मेशन देख लेते हैं तपस के बारे में। तो तपस की फुल फॉर्म क्या है? Tactical airborne platform for aerial surveillance beyond horizon. Okay, so Tapas B H two zero one इसका कंप्लीट नेम है, पर ये B H two zero one नहीं भी याद रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तपस याद रहना चाहिए और फुल फॉर्म का भी थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। Tactical airborne platform for air surveillance. Okay, तो ये जो तपस है ये एक लॉन्ग एंड्योरेंस यूएवी है और पहले इसका नाम क्या था? रुस्तम टू इसको हम रेफर करते थे, अब हमने इसको रीनेम कर दिया तपस। ओके, और इंडिया इसको डेवलप कर रहा है on line of American Predator drones, जो अमेरिका के प्रीडेटर ड्रोन्स हैं उन्हीं उन्हीं के जैसा हम इसको जो है बना रहे हैं। स्विफ्ट क्या है आपका? Stealth wing flying test bed, तो ये भी आपने फुल फॉर्म इसकी भी याद रखनी है, stealth wing flying test bed. Okay, so ये जो है इंडिया का जो प्रिकर्सर यूएवी था जिसका नाम था घातक, उसी के लाइन पे हम इसको डेवलप कर रहे हैं, ठीक है। सो ये एक स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के ऊपर build, high speed landing technology के ऊपर बिल्ड एक यूएवी है, ठीक है। बहुत ज़्यादा डिटेल में घुसने की जरूरत नहीं है, इतना डिटेल में सवाल नहीं आएगा, बस पता होना चाहिए, एक बेसिक सा आइडिया आपको होना चाहिए कि तपस जो है वो रुस्तम टू के लाइंस पे बना है, अमेरिकन प्रीडेटर ड्रोन्स जैसा उसको डेवलप करेंगे। और स्विफ्ट भी आपको पता होना चाहिए कि स्टेल्थ है, ठीक है, और घातक जो यूएवी था उसका वर्जन है एक तरह से। ऑलराइट, ये सारी थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन आपके पास रहेगी तो क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन देखेंगे। Consider the following statements about Sea Vigil 21। Defence exercises होती रहती हैं अलग अलग, ठीक है ना, तो पता होना चाहिए कहाँ पर हुई, कैसे हुई, किन के बीच में हुई, क्या कुछ उसमें लेटेस्ट डेवलपमेंट्स थी, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो सी विजिल 21 से रिलेटेड आपको तीन पॉइंट गिवन है, आपको बताना है इनमें से कौन सा नॉट करेक्ट है, इनमें से कौन सा नॉट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट कहता है कि it is the largest coastal defence exercise of India held annually, ठीक है, जो एनुअली एक्सरसाइज होती है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि the 2021 exercise will take place along the coast line and exclusive economic zone of India. Third statement कहता है all the coastal states and union territories and oil handling agencies will also participate in the exercise. Option है A one only, B one and two only, C two only, D two and three only. अब इसमें क्या आंसर होगा? देखो पहला जो स्टेटमेंट है, पहला स्टेटमेंट आपका गलत है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट क्या है? गलत है। क्यों? क्योंकि ये एनुअली नहीं है, ये बाइनियली है, ठीक है, ये बाइनियली है, यानी कि हर दो साल में एक बार होएगी। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है, ठीक है। अब पहला स्टेटमेंट टू में, सी में नहीं है और पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है तो ए और बी गया, ठीक है, सी और डी बचता है। बाकी के दो स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं तो आंसर अपने आप इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। पर यहां पर मैंने आंसर डी लिखा हुआ है, पर यह गलत आंसर है, जानबूझकर मैंने यहां पर आंसर इसका डी लिखा है। क्यों? ताकि आप ये चीज समझ सको कि क्वेश्चन में नॉट करेक्ट पूछा हुआ है, नॉट करेक्ट पूछा हुआ है, तो इसीलिए कौन सा स्टेटमेंट गलत है यहां पर बताना है, इसीलिए आंसर यहां पर ए हो जाएगा, क्योंकि टू और थ्री तो करेक्ट है। ये बहुत ज्यादा गलती होती है पेपर के अंदर। अगर जिस बच्चे ने ये नॉट करेक्ट यहां पर मिस कर दिया या करेक्ट या नॉट करेक्ट में ध्यान नहीं दिया, तो वो इसका आंसर ऑप्शन डी मार्क करके आएगा और वो ये सोचेगा कि वाह मेरा पेपर बड़ा अच्छा हुआ। जब पेपर का रिजल्ट आएगा उसका लिस्ट में नाम नहीं होएगा, फिर वो माथा पकड़ के बैठ जाएगा। ये छोटी सी गलती का नुकसान कितना बड़ा हो सकता है। देखो अगर मैं ये लेकर के चलूं कि दो मार्क्स का भी क्वेश्चन है तो दो नंबर तो आपके आ, क्योंकि आपको ये सवाल आता था तो ये दो नंबर तो आपके वैसे गए, ठीक है, जो आपको आता था, जो आप हासिल कर सकते थे, बस अगर आपने ठीक से पढ़ा होता तो ये गए। प्लस इसमें अगर मैं ये लेके चलूं दो नंबर के हिसाब से one third point six seven negative गया, तो टोटल आपने इस क्वेश्चन में 2.67 मार्क्स का लॉस सफर किया एक आते हुए क्वेश्चन में, जस्ट बिकॉज आपने उसको ध्यान से नहीं पढ़ा। तो ये इतनी बड़ी गलती आप अफोर्ड नहीं कर सकते हो अपने एग्जाम में, ठीक है। तो आंसर ए होगा, नॉट करेक्ट पूछा गया है। सी विजिल 21 के बारे में देख लेते हैं। सेकेंड एडिशन था जो 2021 में इसका हेल्ड हुआ, बाइनियल है, हर दो साल में एक बार होता है, pan India coastal defence exercise है, ठीक है। दूसरा इनॉग्रल एडिशन जो है 2019 में हुआ था, तभी बाइनियल है क्योंकि फिर 2019 के बाद 2021 में हुआ। ओके, ये जो एक्सरसाइज है it took place on the entire coast line. India का 7516 किलोमीटर का कोस्ट लाइन है और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, वहां पर इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया। सारी की सारी जो कोस्टल स्टेट्स या कोस्टल यूनियन टेरिटरीज हैं उन्होंने इसके अंदर जो है पार्टिसिपेट किया। फिशिंग और कोस्टल कम्युनिटीज को भी इसमें इंक्लूड किया गया था। Indian air force, NSG, border security forces, oil handling agencies, airports, इन सब ने भी इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया। तो ये एक्सरसाइज एक तरह से इंडिया का एक्सरसाइज था, कोई दूसरा कंट्री नहीं था इसमें इन्वॉल्व। ओके, तो इसीलिए सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट आपका नॉट करेक्ट है और आपसे सिर्फ नॉट करेक्ट पूछा गया था, इसीलिए आंसर इसका ए वन ओनली रहा। ओके, चलिए next question, fourth question, bird flu बहुत ज्यादा न्यूज में था तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। Consider the following statements with respect to culling of the infected birds. ठीक है, जो इन्फेक्टेड बर्ड्स होते हैं, जो वायरल से इन्फेक्टेड होते हैं, उनको कल किया जाता है, उनको जो है मार दिया जाता है, तो उसका क्या उससे रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि इंडिया में कलिंग जो है वो एक किलोमीटर के रेडियस में की जाती है from the site of infection. ठीक है, फॉर अगर एग्जांपल अगर यहाँ पर इन्फेक्शन मिलता है इस पॉइंट के ऊपर, तो इसके इस पॉइंट के एक किलोमीटर के रेडियस में कलिंग कर दी जाएगी। पहला स्टेटमेंट का जो मतलब है वो ये है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है World Organisation for Animal Health, World Organisation for Animal Health को मैंने डिटेल में कवर किया है, पहले भी बर्ड फ्लू का क्वेश्चन हमने किया है पिछले वाले लेक्चर्स में, तो वो देख लेना, इंपॉर्टेंट है, बार बार जिक्र आया है इस ऑर्गेनाइजेशन का बर्ड फ्लू की वजह से। तो World Organisation for Animal Health recommends quick twisting of the neck, that is cervical dislocation to cull small number of infected birds. ठीक है, तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है आपका करेक्ट है? तो सेकंड स्टेटमेंट बेसिकली क्या कह रहा है, वो प्रोसेस बता रहा है कि वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन ने क्या प्रोसेस बताया है बर्ड्स की कलिंग के लिए। तो आंसर इस केस में क्या होगा? आंसर होगा इस केस में आपका option C, both one and two, दोनों स्टेटमेंट्स जो हैं वो करेक्ट हैं। ठीक है, तो अगर हम कलिंग ऑफ इन्फेक्टेड बर्ड्स की बात करें, सो जब कलिंग की जाती है किसी भी एरिया में, तो जितने भी डोमेस्टिक बर्ड्स होते हैं उस इन्फेक्टेड एरिया में, इंडिया के केस में वन किलोमीटर के रेडियस में उन सबको मार दिया जाता है, उन सबको स्लॉटर कर दिया जाता है और जो उनके रिमेन्स होते हैं उनको बरी कर दिया जाता है। ठीक है, इंडिया में वन किलोमीटर का रेडियस है जिसको इन्फेक्टेड जोन कहा जाता है। ठीक है जी, तो जितने भी अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पर इन्फेक्टेड केस मिला, तो इस इन्फेक्टेड केस के एक किलोमीटर में जितने भी फार्म्स आएंगे, बैकयार्ड फार्म्स आएंगे, लाइव बर्ड मार्केट्स आएंगी, सारे के सारे जो बर्ड्स हैं इन एरियाज में उनको खत्म कर दिया जाएगा। ठीक है, जो World Organisation for Animal Health है वो क्या कहता है, सर्विकल डिसलोकेशन की बात करता है या नेक रिंगिंग मेथड की बात करता है, after making the poultry unconscious, पहले उनको अनकॉन्शियस करके उनकी जो नेक है उसको ट्विस्ट कर दिया जाता है। ऑलराइट, तो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज है। बर्ड फ्लू काफी ज्यादा न्यूज में था, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। बर्ड फ्लू से रिलेटेड पहले भी क्वेश्चन किया है, वो भी देख लेना है अच्छे से, ठीक है ना। चलिए, okay, now moving on to the fifth question, match the following का क्वेश्चन है। आपको कुछ इनिशिएटिव्स गिवन है और उसके साथ आपको गिवन है कि कौन सी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन या मिनिस्ट्री के अंदर ये इनिशिएटिव है, आपको बताना है इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड है। साथ ही स्कीम मैच्ड है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ, साथ प्रोग्राम मेंशन्ड है नीति आयोग के साथ, और साथ ही पोर्टल मेंशन्ड है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के साथ। ये वाला पार्ट जो है आपका कहीं ना कहीं किसी ना किसी पॉइंट ऑफ व्यू से सोशल सिक्योरिटी वाले एस्पेक्ट में भी कवर हो जाता है। ठीक है, इसको हम सोशल सिक्योरिटी वाले एरिया में भी देख सकते हैं। ठीक है, तो कौन से करेक्टली मैच्ड है, one and two only, two and three only, one and three only, या फिर डी वन टू एंड थ्री।
इन प्रोग्राम्स के बारे में अगर आपको पता है तभी आप इसका आंसर कर सकते हो, तुक्केबाजी से तो नहीं होगा। तो आंसर इस केस में क्या हो जाएगा? आंसर इस केस में हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। पहला वाला जो है वो इनकरेक्टली मैच्ड है, बाकी दोनों करेक्टली मैच्ड है, तो answer 2 and 3 will be the correct answer. एक बार देख लेते हैं इसको डिटेल में। तो सबसे पहले साथी, साथी स्टैंड्स फॉर, फुल फॉर्म्स भी पता होनी चाहिए, sustainable and accelerated adoption of efficient textile technologies to help small industries. यहीं पर मेरे साथ याद कर लो, साथी stands for sustainable and accelerated adoption of efficient textile technologies to help small industries. Initiative किसका है? मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स का इनिशिएटिव है। आपके क्वेश्चन में क्या गिवन था? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन गिवन था, इसीलिए ये गलत हो गया, ठीक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स का इनिशिएटिव है और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका ऑब्जेक्टिव ये है जो टेक्सटाइल सेक्टर है वहां पर एफिशिएंट टेक्सटाइल टेक्नोलॉजीज को जो है लाइक ला, लाया जा सके, पावर लूम सेक्टर जो है उसको एफिशिएंट बनाया जा सके, कॉस्ट सेविंग टेक्नोलॉजीज लाई जा सके, ताकि इंडिया का जो टेक्सटाइल सेक्टर है और पावर लूम सेक्टर है वो ग्रो कर सके। ओके, उसके बाद साथ इनिशिएटिव, साथ क्या है? Sustainable action for transforming human capital, sustainable action for transforming human capital. ये नीति आयोग का प्रोग्राम है और इसका एम क्या है? इसका एम है ताकि एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर्स में ट्रांसफॉर्मेशन किया जा सके कंट्री के अंदर, और इसके लिए 3 मॉडल स्टेट्स को सिलेक्ट किया गया था स्टार्टिंग में। ओके, तो थर्ड स्टेटमेंट जो है आपका वो कौन सा है? ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी ने साथी पोर्टल डेवलप किया है। देखो ये साथी पोर्टल और साथी पोर्टल दोनों अलग-अलग चीज हैं। It is S double A T H E और ऊपर वाला आपका S double A T H I था। तो जो साथी था वो टेक्सटाइल मिनिस्ट्री का था और ये वाला साथी ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी का है। इसका फुल फॉर्म क्या है? State wise action on annual targets and headways on energy efficiency. Okay, bureau of energy efficiency ने इसको डेवलप किया है ताकि एक मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम बनाया जा सके जिससे हमें स्टेट वाइज हमारे पास इंफॉर्मेशन हो और स्टेट्स के लिए टारगेट सेट किए जा सकें कि कैसे वो एनर्जी एफिशिएंसी की तरफ चल सकते हैं। ओके, चलिए Now the next question, the sixth question is consider the following statement with respect to the K-shape curve in the economy. K-shape curve in the economy ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, ठीक है। जो आपके इकोनॉमिक एडवाइजर हैं उन्होंने भी K-shape curve इकोनॉमी की बात की थी, तो उससे रिलेटेड आपको स्टेटमेंट्स गिवन है। यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स आपको गिवन है, आपने बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि ये जो के के शेप कर्व आता है इकोनॉमी में, ये रिसेशन के आफ्टर आता है, रिसेशन के बाद में आता है। और जब ये के शेप कर्व आता है इसका क्या मतलब होता है कि सारे जो सेक्टर हैं, सारे इंडस्ट्रीज हैं, सारे जो ग्रुप ऑफ पीपल हैं, अमीर गरीब जितने भी डिफरेंट क्लासेस ऑफ पीपल हैं, डिफरेंट सेक्टर्स हैं, डिफरेंट इंडस्ट्रीज हैं, सब में सेम रिकवरी होती है, यूनिफॉर्म रेट के ऊपर रिकवरी होती है सारे सेक्टर्स में, ठीक है। यानी कि टेक्सटाइल सेक्टर, ऑटोमोबाइल सेक्टर, हर सेक्टर में यूनिफॉर्म रेट से रिकवरी होएगी।
स्टेटमेंट टू क्या कह रहा है, K shape recovery in India reflects the upper income households have benefited from higher savings. दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि के शेप रिकवरी इंडिया में क्या रिप्रेजेंट करता है कि जो अपर इनकम हाउस होल्ड हैं वो उनको किस तरह से बेनिफिट हुआ because of the higher savings. Okay, तो आपको करेक्ट स्टेटमेंट इसमें बताना है, one only, two only, both या फिर नीदर वन नर टू। इकोनॉमी में भी, इकोनॉमी में रख सकते हो इस क्वेश्चन को या करंट में रख लो, कहीं पर भी रख लो, है ना। तो आंसर इसका क्या होगा, ऑप्शन बी होगा, टू ओनली। ठीक है, पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि यूनिफॉर्म रिकवरी नहीं होती, हर सेक्टर में, हर एरिया में, हर ग्रुप ऑफ पीपल के लिए जो रिकवरी रेट है वो डिफरेंट होता है जब हम के शेप रिकवरी की बात करते हैं, जब हम के शेप कर्व की बात करते हैं, तो इसीलिए पहला स्टेटमेंट गलत है और दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। एक बार डिटेल में देख लेते हैं K shape curve in the economy को। तो के शेप कर्व जैसे कि मैंने आपको बताया कि रिसेशन के बाद ये के शेप कर्व आता है, जब कम-, जब कोई भी कंट्री रिकवर करना शुरू करती है तब ये के शेप कर्व बनता है। लेकिन जो different parts of the economy होते हैं, जो डिफरेंट सेक्टर्स होते हैं, डिफरेंट ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं, वो रिकवर अलग-अलग रेट पर करते हैं, अलग-अलग मैग्नीट्यूड होता है। कोई सेक्टर ज्यादा जल-, जल्दी रिकवर करेगा, कोई सेक्टर जो है वो स्लो रिकवर करेगा। ठीक है, तो जो डिफरेंट पाथ फॉलो करते हैं डिफरेंट एरियाज, ठीक है, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट ही क्यों ना हो, सोसाइटी क्यों ना हो, वो सब जो है डिफरेंट पाथ फॉलो करेंगे। तो जो टॉप हाउस होल्ड्स होते हैं, जो हायर इनकम हाउस होल्ड्स होते हैं, जो पिरामिड के टॉप पे आते हैं, उनकी इनकम जो है लार्जली प्रोटेक्टेड रहती है क्योंकि उनके जो सेविंग रेट्स हैं वो बढ़ जाते हैं लॉकडाउन के टाइम पर। ठीक है, क्योंकि खर्चे कम हो गए, सेविंग रेट बढ़ गए। अब फॉर एग्जांपल कोई अगर गवर्नमेंट जॉब कर रहा है और उसकी salary one lakh rupees per month थी लॉकडाउन के टाइम पर और उसका ऑफिस बंद था, ultimately he was having one lakh तो उसको मिल ही रहा था एज अ सैलरी, ओके, लेकिन उसके खर्चे कितने कम हो गए, उसको अब घर से ऑफिस नहीं जाना, पेट्रोल का खर्चा बच गया, ठीक है, और बहुत सारे खर्चे जो है वो बच जाते हैं। वो मॉल नहीं जा सकता, पार्टी नहीं जा सकता, वो पार्टी पहले जाता था हर सैटरडे, मूवीज देखने जाता था हर संडे, तो वो सारे खर्चे उसके बच गए, तो उसका सेविंग रेट बढ़ गया लॉकडाउन की वजह से, ठीक है। लेकिन जो बॉटम पे हाउस होल्ड होते हैं, एक तो उनकी जॉब हिट कर जाती है, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में लोग काम कर रहे थे, काफी लोगों ने अपनी जॉब लूज कर दी, ठीक है, और उनके खर्चे बढ़ जाते हैं। देखो पार्टी में और मूवी देखने तो पहले भी नहीं जाता था, अगर एक लेबर क्लास का पर्सन है जो थ्री हंड्रेड रुपीज पर डे की वेज अर्न कर रहा है, वो मूवी देखने या सैटरडे नाइट पे तो पहले भी नहीं जाता था, लेकिन अब उसका सेविंग रेट कम हो गया क्योंकि लॉकडाउन के टाइम पर एक तो उसको वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करता था, तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जहां पर वो काम करता था उसने उसको जॉब से निकाल दिया, उसको पैसे नहीं मिल रहे, एक तो उसकी जॉब गई, ठीक है, जॉब गई, उसके अलावा उसके खर्चे बढ़ गए क्योंकि कोविड के टाइम पर उसके पास कोई काम है नहीं, लॉकडाउन लगा हुआ है, तो लॉकडाउन के टाइम पर काम कोई है नहीं, जो उसकी पिछली सेविंग थी उसी में से वो यूज कर करके जो है अब खा रहा है और अपना फैमिली का खर्चा निकाल रहा है। तो एक तरह से जो उसकी मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम है वो बढ़ जाती है, ठीक है। सेविंग की जगह उसकी जो पिछली सेविंग थी वो भी कंज्यूम हो गई। तो इसीलिए हम क्या कहते हैं कि के शेप कर्व में हुआ क्या, इकोनॉमी में जब के शेप बनता है तो उससे मतलब क्या है कि जो हायर हाउस होल्ड है उनकी तो इनकम बढ़ गई, उनके पास जो वेल्थ थी उनकी इंक्रीज हो गई। आपने न्यूज में भी देखा होगा कि ऐसा बोला गया कि भाई जब, अ, पिछले एक डेढ़ साल में जो कोविड का टाइम था उसमें जो रिच थे वो और ज्यादा रिच हो गए और जो पुअर थे वो और ज्यादा पुअर हो गए। तो कहीं ना कहीं उसके ये रीजंस भी थे। ओके, चलिए, alright, now the last question of this particular video, which of the following national park or wildlife sanctuaries have performed best in the management effectiveness evaluation of protected areas? तो ये management effectiveness evaluation of protected areas या मी जिसको कहा जाता है, इसकी अभी एक रिपोर्ट रिलीज हुई थी। तो कौन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या नेशनल पार्क जो है वो बेस्ट परफॉर्मेंस थे? तीन आपको गिवन है, आपको इनमें से बताना है कौन सा था। Tirthan, great Himalayan turtle wildlife. Factual question है, ठीक है, फैक्चुअल क्वेश्चन है, पर इस तरह के फैक्चुअल क्वेश्चंस भी हमें करने हैं, ठीक है। मिक्स लेकर के चलना है, फैक्चुअल और कंसेप्चुअल क्वेश्चन सारे करेंगे ताकि पेपर में क्वेश्चन कोई भी आ जाए अपना गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो आंसर इस केस में क्या होगा, option A one and two only. Turtle wildlife जो था इसने बहुत पुअर परफॉर्म किया था, और तीर्थन और ग्रेट हिमालयन जो है वो टॉप पर थे। एक बार इस रिपोर्ट के बारे में देख लेते हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने रिलीज की थी ये मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवेल्युएशन, और इसके अंदर 146 नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो है उनको इवेल्युएट किया गया था कंट्री में। ओके, और जो असेसमेंट प्रोसेस है वो हमने I U C N W C P A जो world commission on protected area का फ्रेमवर्क है उसी के, अ, तहत उसी का प्रोसेस अडॉप्ट किया था। फाइंडिंग क्या थी, ओवरऑल परफॉर्मेंस अगर आप देखो तो ओवरऑल मी स्कोर जो था, जो जितने नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज असेस किया गया, 62.01% उनका ओवरऑल स्कोर था, ठीक है। और ग्लोबल अगर आप एवरेज देखो तो ग्लोबल एवरेज से हमने अच्छा परफॉर्म किया है। ग्लोबल एवरेज 56% का है, इंडिया का 62.0% था management effectiveness evaluation. Okay, regional, region wise देखो तो सबसे हाईएस्ट परफॉर्मेंस जो है ईस्टर्न रीजन की थी। देखो ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी बन सकता है, वो स्टेटमेंट दे देगा कि according to the me evaluation survey southern region performed the best in India, लेकिन वो गलत हो जाएगा क्योंकि ईस्टर्न रीजन ने बेस्ट परफॉर्म किया है। ओके, ईस्टर्न रीजन का बेस्ट परफॉर्मेंस था, मी स्कोर था 66.12। दो आपको ये स्कोर याद करने की रीजन वाइज जरूरत नहीं है। ओके, और सबसे पुअर किस रीजन ने परफॉर्म किया है, सबसे पुअर परफॉर्मेंस रही है नॉर्दर्न रीजन की। ओके, उसके बाद अगर हम बेस्ट नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो तीर्थन नेशनल पार्क और ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो दोनों आपके हिमाचल प्रदेश में हैं, उन्होंने बेस्ट परफॉर्म किया था।
अब देखो क्वेश्चन किस तरह से और बन सकता है, वो डायरेक्टली पूछ लेगा कि Tirthan wildlife sanctuary is located in which of the following states, चार स्टेट के नाम दे देगा। करंट में है भैया तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। अब उसमें आप ये नहीं क्लेम कर सकते कि सर ये तो ज्योग्राफी टाइप का क्वेश्चन हो गया और ज्योग्राफी तो हमारे सिलेबस में नहीं है। भैया करंट अफेयर का क्वेश्चन हो गया ये, क्योंकि तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी न्यूज में थी, रिपोर्ट में इसने टॉप किया है, ठीक है ना। तो हिमाचल प्रदेश पता होना चाहिए। वर्स्ट किसने परफॉर्म किया? टर्टल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ने। अब टर्टल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां, ये भी अपने को पता होना चाहिए क्योंकि न्यूज में है, तो ये उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स हैं, कुछ फैक्ट्स हैं, अगर आप याद कर लोगे तो अगर मी के ऊपर क्वेश्चन आता है तो आपका गलत नहीं होएगा, ठीक है। अच्छा, जैसे अब एक स्टेटमेंट वो डाल सकता है कि भाई जो मैनेजमेंट इफेक्टिवनेस इवेल्युएशन सर्वे है उसके अंदर इंडिया में जितने भी नेशनल पार्क्स हैं और जितनी भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं सारी की सारी इंक्लूड की गई थी, तो वो स्टेटमेंट सही है या गलत है? वो स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि सारी तो 600 प्लस है इंडिया में वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, और अगर नेशनल पार्क्स को आप टोटल देखते हो तो 600 से ऊपर है, लेकिन सिर्फ कितनी कंसीडर की गई थी 146, ठीक है ना। तो इस तरह की स्टेटमेंट्स आपको पता होनी चाहिए। वो एग्जैक्टली आपसे ये नहीं पूछेगा कि कितनी की थी कि भाई 142, 145, 148, इस तरह से वो नहीं पूछेगा। इस तरह से बैंक वगैरह में पूछा जाता है, एग्रीड, लेकिन वो स्टेटमेंट तो डाल सकता है ना कि भाई सारी इंक्लूड की गई थी या कुछ इंक्लूड की गई थी, तो वो आपको पता होना चाहिए। ओके, चलिए, ऑलराइट, तो यहाँ पर हमारा लेक्चर दोस्तों ये खत्म हो जाता है। और किसी को कोई भी डाउट हो वो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हो, या फिर आप मेल कर सकते हो shikshit at the rate Gmail dot com पर, ठीक है, या फिर आप व्हाट्सएप कर दो अपनी क्वेरी nine zero four one two double four six eight nine के ऊपर। और जो non video paid MCQ courses हैं उनका लिंक, वेबसाइट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल रहेगा, आप विजिट कर सकते हैं वहां पर। ओके, और बाकी की वीडियोस आपकी स्क्रीन के ऊपर है प्लेलिस्ट, वो भी देख लीजिएगा, आपको हेल्प करेंगे एग्जाम में। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.